इंटरनेट के इस जमाने में सोशल मीडिया आजकल की लोगों की जरूरत है सोशल मीडिया पर बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक हर कोई फेमस होना चाहता है सोशल मीडिया में लोगों को सही माइने में पहचान और सम्मान मिले इसलिए पहली बार सोशल मीडिया आइकन्स ने बड़े स्तर पर अवार्ड का रिक्रम का आयोजन किया जिसमें दिगच इंफ्लूएंसर्स, पार्टनर्स, इंडस्ट्री के लोग शामिल हुए आपको बताने की हाल ही में सोशल मीडिया आइकन्स 2023 अवार्ड के नॉर्थ एडिशन का आयोजन न्यू दिल्ली के फेमस होटेल दपार्क में किया गया सोशल मीडिया आइकन्स 2023 अवार्ड को समर्थन देने वाले पार्टनर्स और स्पॉंसर्स भी शो में शामिल हुए जिसमें रागव मितल इंडिया के सबसे बड़े प्रशंसित फैशन ब्रैंड हाउस और सूरे के मैनेजिंग डाइरेक्टर राजन गोस्वामी टोला और कैरेट एक पॉपिलर जुएलरी ब्रैंड के संस्थापक इसमें संजे मितल भी शामिल है जिन्हें वार्क किंग के रू में प्रसिद्ध हैं आपको बता दें कि कारेक्रम में बेहद ट्रांस्पेरेंट तरीके से नामांकन और ओनलाइन वोटिंग के बाद प्रसिद्ध जूरी ने अवार्डीज इंफ्लूएंसर्स चुने साथ ही 31 इंफ्लूएंसर्स को चार कैटेगरीज इंफ्लूएंसर्स ओ और यह आउट्सेंडिग इंफ्लूएंसर्सies सोफ तइए इंफ्लूएंसर्स ओफ यह सोशल मीडिया आइकन और स्पेशल कैटेगरी अवार्ड दिए आइकन什 दो हजार्थेईश को प्रियूस कम्मिकेशन से की प्रिये और प्रेंस्ट किया है साती इंफ्लूएंसर्स पार सूर्या को पावर्ड किया इसमें स्कॉडा रिजानो किबा नारायना हेल्थ रेडियो सिटी मंकी शोल्डर हेंड्रिक्स भी पार्टनर टीवी नाइन पर्पल फॉक्स ने पार्टनर के रूप में अपनी उपस्तिती दर्ज कराई इसके बारे में ये परेखने सोचल मेडिया बहुत ज़दा रेलेंस बगता है लोग के अवरीदे लाइड लाइड लगता है आज लोग बहुत जादा वक्त अपना प्वी बिता रे हैं। और वह रूप जाझ मेडिया में फेसकर बहुत जादा वक्तिशन तो सोचल मीडिया पे जो इंफिरेंशल लोग हैं वो किस तरह का कीन्टन बना रहे हैं वो क्या कहना चाहिए तो उनकी आवाज दोगो तक पहुच रही है तो वह बहुत ज़रूरी है कि जो अच्छे आवाज दर्च कर रहे हैं समाच के अंदर उनके सही तरह से आवार्ड मिले जाएं तो मैं बड़ा कुछ हूं कि मैं हां पर आया हूं और हम लोग के हाथ से इस तरह से प्रस्थिती मिल है यह पॉइंट इस जब हम लोग डिजिटल और पीर एजनसी में हैं और आज की डेट में जब सोचल मीडिया इतना कुछ चल रहा है सोचल मीडिया पर इतनी सारी वरकिंग हो रही है तो हाँ डिफिकल्ट इस आज की डेट में देखिए जिए निव एज मीडिया चैकर में तो इसलिए हम लोग सोचल मीडिया की वज़े से आइकन से हम इसको रिकेगनाइज करना चाहते थे लोगों को फेरली देना चाहते थे कि किता फेर है और वी वंटेट की अच्छे से अच्छे लोगों को मिले आज के दोर में तरेट आज इस प्रेट आज नहीं हो अपैसे से क्याम कहीँ होना चाहए आयोजन होने चाहिए और शुक्री लोगों को रिकेगनाइज कीया राधर दैं जस्धियों इन दिस इस को सोचिल मेडिया आइको घरर के वाल अिशियू कितना बेनिव explorer इसे बेनुट यसे बेनेफिट एक लेवल पर मिलेगा कि की कुछ मुझे लगता है कि जब लोगों को रिकनाइस किया जाता है, जब लोगों को उनकी अचीवमेंट के लिए सरहा जाता है, तो उसके उपर बहुत चीज़े उनकार मोटिवेशन मिलता है, तो वो नेक्स लेवल पर करता है, तो बहुत मिलेगा, और हम भी लोग कोशिश कर रहे ह कि इसके जरही है, ब्रैंड को अच्छा कॉंटेंट दे सके, इंफ्लेंसर को अच्छे टास्क और अच्छे ब्रैंड प्रोवाइड कर सके, अच्छे मोट की थोड़ा है, तो आपने किस किस केटेगरी बहा जाब आज आज बहुत सारी काटेगरी इस थी, food था, travel था, beauty था, lifestyle, makeup, बहुत सारी काटेगरी इस थी, बट काटेगरी में बहुत इंपॉर्टन यह नहीं कितनी काटेगरी इस कवर की गई, इसके बहुत अच्छी थी, पहले ही कुछ घंटों में एक हजार सा जादा इंट्री इस मिली थी हम लोगों को इसके लिए, और उसके बाद में फिर पोल्स के लिए हम लोग गहते हैं, यह नहीं पोल्स होते हैं लोगों के लिए, और उसके लिए लोगों के लिए, और उसके लोगों के लिए रिकर्टाइब हैं Hello everyone, I am Rajan Goswami, Creative Director and Founder of Tola & Carrot. It's been a privilege to be a part of this beautiful event. I want to congratulate all the creators and social media influencers who has been part of this award. Hope this award adds a value to their journey. Looking forward to see more valuable and creative content from our digital creators. All the best to the Social Media Icons team. Hope they will reach a great heights. Thank you. I am Sachin Khurana, I have been a former Mr. India, I am an actor and I do videos on electric cars. I would like to say that there should be awards in every industry. People who do so much work in any industry. If they will get awards, they will get a good job in social media. We will get the right influence. Sir, how much of the influence will get the right influence? See, I think the influence will get a lot of benefit and others will get a lot of benefit. Influence will get a lot of benefit when you do something good. If you get a lot of appreciation, you will get a lot of benefit. So, I think these are the first awards, social media awards. And I think they will get a lot of inspiration for them to do a lot of benefit. My name is Harpreet Suri and my handle is MomBest Prada. And today I will get the MomBlogger of the Year Award. I am very grateful to SMI for recognizing this effort. We are very excited. and as influencers, it is a very new category. It is a very new business. So, in this category, in this business, we get an award. What better than that? Hi guys, I am Prachi and I won this award for the Beauty Influencer of the Year. And I am glad that my work has been appreciated by all the people. And I feel great, top of the world. Thank you so much for having me. And this means a lot to me. Thank you. Hello everyone, this is your very own Khaata Rahe Mera Dil. And as you can see, I always keep eating. And for that, I also got an award. So, I think that's even better. And it's been a beautiful, beautiful experience coming here at the Social Media Icons Award Ceremony. And I really want to thank my parents. I want to thank my dearest God for this achievement. I think He's the best. And yeah, I think it's lovely getting the love of people. And yeah, I think I'm out of words right now. But I am trying my best to convey my feelings at the moment. Very emotional, very happy and very, very thankful and grateful. Hi, I'm Bhavidila Sehgal, Event Curator and Lifestyle Influencer. I got this award for Event Curation. That's my job guys. So, welcome everybody for the event. Some happening food and liquor events in coming times. Thank you. Hi, my name is Setu Kumar and I work as a fashion content creator. I do travel and beauty as well. I've been a part of the social media icon. Very, very excited to see what's coming up tonight. And keep rocking because this is a great platform for all the influencers to meet, network and cheers. Hi, I'm Ashna Malani. I'm a lifestyle content creator. And I'm here at Social Media Icon Awards and really excited to see what's going to happen. So, how many benefits do you have to have influencers? How many benefits do you have to have influencers? There is a lot of benefit to influencers because social media is so huge that that is the one medium that is the one medium that is the whole world. And because of that, we are standing here today. Our efforts are being appreciated and I'm so grateful for that. My name is Deesh Atiyagi and I'm an influencer and event planner. And now my runway event is also coming. That's why I am here. My name is Social Media Icon Awards. How many benefits do you have to have influencers? It's got a lot of influence because we are influencers who try to bring something good and different to the public. And when they go to Sahraha, they don't have a lot of things from them. So, they also get confidence. Yes, let's go ahead and do something. Hi, I'm Shagurika Bhattacharya and I'm an influencer and getting the award for the same. This Social Media Icon Awards is really, really great to be part of because influencing, I believe everybody has started but we can choose a few of them and with their awards, that is definitely Kaviyel Talif. And I think that everyone in such platforms should get the opportunity and it's brilliant for us. Hi, this is Sana Gauri. I'm Fashion, Beauty and Lifestyle Influencer and I'm really excited today because I've been nominated as a Beauty Influencer. I'm looking forward to win the award. Otherwise, everything looks so beautiful here. Excited to see the nomination of other categories also. Hi, I'm Yamini Malhotra and you know me from the Star Plus Serial Go Mai Kisi Ke Piyaar Mai and I'm here today at Social Media Icon Awards and it's a very great evening. So many beautiful people around and I'm so excited about it. Thank you. The nomination of the award function is going to be so big and it feels very honored. It feels very good. And I want to say that there should be such an award awards. There are a lot of influencers who get the talent and give the award and give the award. If you can do it, then you can do it. What's up ladies and gentlemen, how are you doing? This is Rafa Maddy and I'm here today at Social Media Icon Awards and I'm going to be hosting it for you people. And here we are calling social media icons and they appreciate their work which they do in their fraternity. And I hope that you all will enjoy it and it's going to be an amazing show. My name is Rafa Maddy and I hope you have a good time. I'm like, first time I'm having social media icons and it's organisers and place communication. They are very close to me and they are very good guests. So it's a nice start. It's a good start and it's a good start. As you can see, it's a good marketing platform for social media. So it's a good platform for influencers and bloggers so that people can see their work and give it a great effort. Hi, my name is Karan Arora. I'm a software engineer and I'm a model by profession and an online fitness trainer. How are you doing this? I think that I should be doing this because a lot of people get a platform that I didn't get before. So if it's happening in today's world, that's a boost for everyone, right? Do you have a quality quality? Just believe in yourself and go for it. That's the basic motto, I would say. All right.